Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So guys, this is quick revision lecture number uh, 7. इस लेक्चर के अंदर कुछ अमेंडमेंट एक्ट्स जो हमारे रहते हैं वो देखेंगे। दो थोड़े amendment acts after this lecture even रह जाएंगे जो हमें कवर करने होंगे नेक्स्ट क्विक रिवीजन के अंदर। प्लस uh, इसके अंदर हम क्विकली गवर्नर जनरल्स रिवाइज करेंगे, ठीक है। uh, जो इंपॉर्टेंट गवर्नर जनरल्स हैं, बीच में कुछ गवर्नर जनरल्स स्किप भी हमने किए हैं। गवर्नर जनरल्स अभी हम इस लेक्चर के अंदर रिवाइज करेंगे from your Hastings, that is the first governor general of Bengal, to your revolt of 1857, ठीक है। तो रिवोल्ट तक, क्योंकि रिवोल्ट के बाद फिर वो वॉइस रॉय वाला टैग आ जाता है ना, तो ये हमारे गवर्नर जनरल्स रहेंगे। Plus after this I will be discussing with you two और थ्री स्कीम्स, ओके, दो तीन स्कीम्स डिस्कस करेंगे। Plus after that we'll be uh, discussing around 8 MCQs of computer. तो ये इस पर्टिकुलर लेक्चर uh, का एजेंडा है, ओके। एंड क्विकली चलेंगे, जितना हो सके उतना जल्दी जल्दी करने की कोशिश करेंगे। चीज़ों को साथ के साथ दिमाग में बिठाने की कोशिश कीजिएगा लेक्चर को सुनते हुए, चाहे आंखें बंद करके सिर्फ मेरी आवाज़ पे फोकस कर लेना, टेक्स्ट देखना है तो देखो, नहीं देखना तो सिर्फ आवाज़ सुनना, ओके। याद करने की कोशिश करना चीज़ों को। आपको चैनल को कंट्रीब्यूट करना है दोस्तों, you can contribute by sharing the lectures, by subscribing to the channel, by liking the videos, and you can also contribute financially. Video के नीचे आपको मोबाइल पे अगर यूज़ कर रहे हो तो शेयर thanks का एक बटन दिखेगा, कंप्यूटर के ऊपर भी आप कर रहे हैं तो शेयर thanks से आप कंट्रीब्यूशन अपने फाइनेंशियली कर सकते हैं, if you want that this particular platform should grow into the edtech industry in India. So let us start now. Seventy third amendment act से शुरू करेंगे। सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट आप एक्ट आप सब जानते हो, इंपॉर्टेंट एक्ट है। पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस यहाँ पर दिया और इसमें हमने एक नया पार्ट कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ऐड किया, पार्ट 11। कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा हो जाती है इसमें बच्चों को, ठीक है। पार्ट 9, सॉरी पार्ट 9, पार्ट और शेड्यूल के अंदर जो है कंफ्यूजन हो जाती है कि पार्ट 11 था या शेड्यूल 9 था, ऐसे नहीं घूमना। पार्ट 9 है, शेड्यूल 11 ऐड हुआ, ठीक है, पार्ट 9 शेड्यूल 11, ओके। और इस पर्टिकुलर शेड्यूल के अंदर 29 ऐसी आइटम्स थी जिनके ऊपर बेसिकली पंचायत लोग जो है काम करेंगे। जैसे अपना 7 शेड्यूल में है ना स्टेट लिस्ट, यूनियन लिस्ट, वैसे ही हमने यहाँ पर 29 आइटम्स को लिस्ट कर दिया। Seventy third amendment act. Seventy fourth amendment act is related to urban local bodies और इसमें हमने पार्ट नाइन ए इंसर्ट किया एंड ट्वेल्थ शेड्यूल, ट्वेल्थ शेड्यूल के अंदर 18 आइटम्स हैं। जैसे इलेवेंथ शेड्यूल के अंदर आइटम्स हैं वैसे ही ट्वेल्थ शेड्यूल के अंदर आइटम्स हैं जहां पर अर्बन लोकल बॉडीज जो हैं वो काम कर सकती हैं।
Seventy seventh amendment act, seventy seventh amendment act basically, uh, इसने रिजर्वेशन की बात की इन प्रमोशन गवर्नमेंट जॉब्स में एस सी एस टी के लिए। ओके, सो इससे बेसिकली सुप्रीम कोर्ट पहले एक जजमेंट लेकर के आया था कि प्रमोशन में रिजर्वेशन का क्राइटेरिया नहीं होना चाहिए। तो सेवेंटी सेवेंथ अमेंडमेंट एक्ट से कॉन्स्टिट्यूशन के पार्लियामेंट ने क्या लॉ बना दिया कि प्रमोशन के अंदर भी जो है रिजर्वेशन रखी जा सकती है। 80th Amendment Act, 80th Amendment Act was related to devolution of resources between center and, uh, states. 10th Finance Commission के रिकमेंडेशन पे इसको लाया गया था और इससे बेसिकली, uh, जो था, uh, ये रूल बनाया गया कि, uh, सेंटर के जो टैक्सेस एंड ड्यूटीज जो डिवाइड होने हैं स्टेट में, एटलीस्ट 29% उनमें से स्टेट्स में डिस्ट्रीब्यूट होंगे। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट नहीं है, चाहो तो इग्नोर कर सकते हो। Eighty first amendment act, eighty first amendment act का बेसिक फंडा क्या था? देखो इसमें इन्होंने क्या बोला कि जैसे फॉर एग्जांपल एक साल में सीट्स रिजर्व करने के लिए 100 है 2023 में, ठीक है, जो रिजर्व सीट्स हैं। अब इसमें से रिजर्व सीट्स में से 80 ही सीट्स फुलफिल हुई, 20 सीट्स जो हैं वो बच गई। तो ये 20 सीट्स अब मैं नेक्स्ट ईयर पे यानी कि 2024 पे कैरी फॉरवर्ड कर दूंगा, ठीक है, 20 सीट्स मैं कैरी फॉरवर्ड कर दूंगा रिजर्व सीट्स। अब अगले साल ऑलरेडी मैंने 100 सीट्स रखी हुई हैं रिजर्व की, प्लस ये 20 आने से क्या हुआ, मेरी 50% सीलिंग क्रॉस हो गई। 50% की सीलिंग होती है ना कि रिजर्वेशन जो है वो 50% से ऊपर नहीं होनी चाहिए। तो सरकार ने इस अमेंडमेंट से क्या बोल दिया कि ये जो 50% सीलिंग वाला फंडा है ना, ये बैकलॉग के ऊपर अप्लाई नहीं होगा, ठीक है। बैकलॉग वाली जो है वो एक तरीके से काउंट ही नहीं होंगी जब आप 50% की कैलकुलेशन कर रहे हो। ओके, तो अनफिल्ड जो रिजर्व्ड वैकेंसीज हैं वो आप नेक्स्ट ईयर में, अ, जो है लेकर के जा सकते हो और उसमें आपकी 50% सीलिंग भी लागू नहीं होगी। Eighty fourth amendment act, eighty fourth amendment act से फर्दर जो रीएडजस्टमेंट ऑफ सीट्स करनी है लोकसभा और, अ, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज में, उसको आगे 25 साल के लिए बढ़ा दिया गया। पहले इंदिरा गांधी जी के टाइम पर बढ़ा था, अब एटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट से उसको दोबारा इंक्रीज कर दिया गया 2026 में। अब 2026 में जो है सीट्स वगैरह इंक्रीज की जाएंगी। ओके, याद रखेंगे एटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट। साथ ही साथ इसके अंदर, अ, जो है, अ, टेरिटोरियल जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं उनकी रीएडजस्टमेंट और रैशनलाइजेशन किया गया 1991 के सेंसस के बेसिस पे। फिर आ जाता है आपका एटी, अ, फिफ्थ कॉन्स्ट-, अ, अमेंडमेंट एक्ट। इसके अंदर कॉन्सिक्वेशनल, अ, सीनियरिटी का जो था पॉइंट था, ठीक है। अ, next eighty six amendment act, eighty six amendment act is related to your elementary education, जिसने आर्टिकल 21 ए आपके, अ, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर इमर्ज, अ, जो है ऐड किया, और ये क्वेश्चन बहुत बार पेपर में पूछा जा चुका है। इससे और भी चेंजेस हुए, subject matter of article 45 change हुआ और डायरेक्टिव प्रिंसिपल, अ, जो, अ, जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल है आपका और फंडामेंटल ड्यूटीज के अंदर आर्टिकल 51 ए की लैंग्वेज में चेंज हुआ। तो बेसिकली 21 ए में आया क्या था, 21, अ, के अंदर आ गया आपका सिक्स टू फोर्टीन के लिए राइट टू फ्री एजुकेशन, ठीक है। तो पहले 45 में और 51 ए में सिक्स टू फोर्टीन होता था। अब क्योंकि 21 ए तो फंडामेंटल राइट बन गया तो इन्होंने आर्टिकल 45 में इसको क्या कर दिया, अप टू 6, और यहाँ पर 51 में ए में फंडामेंटल ड्यूटी में भी क्या कर दिया, अप टू 6। Eighty seventh, eighty seventh amendment act में अगेन टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसीज को रीएडजस्ट और रैशनलाइज किया गया, ठीक है, अ, एज पर द 2001 सेंसस, ठीक है। पहले एटी फोर्थ के अंदर जो था 1991 सेंसस के हिसाब से था ना, अब एटी सेवेंथ में बोला कि नहीं 2001 सेंसस से करेंगे। एटी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट इंपॉर्टेंट है। कल हमने देखा था कि, अ, जो लेक्चर हमने इससे पहले वाला देखा था उसमें हमने देखा था कि अल्टीमेटली एक पहले सिंगल ऑफिसर होता था, उसके बाद एक कमीशन बनाया गया। अब एक सिंगल कमीशन को बाइफरकेट किया एटी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट ने, ठीक है। दो अलग कमीशंस बन गए, national commission for scheduled caste and national commission for scheduled tribes, article 338 and article 338 A. Ninety first amendment act very important. इस एक्ट ने क्या बोला कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की जो स्ट्रेंथ है उसको रेगुलेट करना है। तो इन्होंने बोला कि लोकसभा के अंदर, अ, या जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का बेसिकली स्ट्रेंथ है वो इंक्लूडिंग द प्राइम मिनिस्टर लोकसभा की स्ट्रेंथ का 15% से ऊपर नहीं हो सकता, ठीक है, including the prime minister. Okay, दूसरा पॉइंट इन्होंने क्या बोला कि अगर कोई भी मेंबर पार्लियामेंट का डिस्क्वालीफाई हो जाता है डिफेक्शन के ग्राउंड पे तो उसको आप एज अ मिनिस्टर नहीं अपॉइंट कर सकते। सिमिलर 15% वाला जो पॉइंट है, 15% स्ट्रेंथ वाला जो लिमिट है, वो स्टेट लेजिस्लेचर्स के ऊपर भी लागू होगा, ठीक है। और स्टेट लेजिस्लेचर के केस में इन्होंने एक बात और बोली कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की स्ट्रेंथ जो है स्टेट के अंदर वो 12 से कम नहीं होनी चाहिए, ठीक है, 12 से कम नहीं होनी चाहिए। ऐसा क्यों बोला गया? क्योंकि कई जो छोटी स्टेट्स हैं वहाँ पर लेजिस्लेचर का साइज छोटा है, तो अगर उसमें आप 15% लेने जाओगे ना तो 5-6 ही नंबर निकल करके आएगा, तो इसीलिए इन्होंने 12 जो है वो मिनिमम रख दिया। Okay, similarly house of state legislature में भी अगर कोई मेंबर डिस्क्वालीफाई हुआ है on the grounds of defection तो आप उसको एज अ मिनिस्टर नहीं अपॉइंट कर सकते, ठीक है। Okay, a member of either house of parliament और स्टेट लेजिस्लेचर अगर वो डिफेक्शन के ग्राउंड पे डिस्क्वालीफाई होता है तो वो कोई रेम्यूनरेटिव पॉलिटिकल पोस्ट भी नहीं होल्ड कर सकता। रेम्यूनरेटिव पॉलिटिकल पोस्ट में बेसिकली वेरियस कमीशंस और जो, अ, ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं उनका आप उसको हेड नहीं बना सकते हो। ओके जी, उसके बाद जी जो टेंथ शेड्यूल का जो प्रोविजन है, जो बेसिकली पहले एक टेंथ शेड्यूल में एक प्रोविजन होता था कि अगर, अ, पार्टी के अंदर स्प्लिट हुआ है, ठीक है, 1/3 जो मेंबर्स हैं।
उन्होंने पार्टी का स्प्लिट कर दिया, उन्होंने पार्टी को एक तरीके से छोड़ दिया, तो फिर डिस्क्वालीफाई का नहीं होता था, डिस्क्वालीफाई से एग्जेम्पशन मिल जाता था, ठीक है। बट इस प्रोविजन को डिलीट कर दिया इन्होंने, एंड इसका मतलब क्या था कि डिफेक्टर्स के पास अब कोई, अ, प्रोटेक्शन नहीं था even on the ground of splits, ठीक है। अब कुछ गवर्नर जनरल डिस्कस करेंगे फटाफट से। वॉरेन हेस्टिंग्स 1773 टू 1785 का पीरियड था। रेगुलेशन एक्ट ऑफ 1773 आया, काफ़ी इंपॉर्टेंट था, इन्होंने ही वॉरेन हेस्टिंग्स को पहला गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बनाया। 1781 का एक्ट जिसने बेसिकली, अ, जो गवर्नर जनरल इन काउंसिल और सुप्रीम कोर्ट एट कैलकाटा के बीच में जो क्लियर ज्यूरिसडिक्शन ऑफ पावर्स था वो हुआ। Pitt's India act of 1784। Rohilla war 1774 का पहला मराठा वॉर वॉरेन हेस्टिंग्स के टाइम पर लड़ा गया था एंड ट्रीटी ऑफ सालबाई इस वॉर के एंड में साइन की गई थी। वो डायरेक्टली क्वेश्चन भी पूछ सकता है कि ट्रीटी ऑफ सालबाई किस वॉर के एंड में हुई थी। सेकंड मैसूर वॉर भी इनके टाइम में लड़ा गया था 1780 टू 1784। चैत सिंह जो महाराजा थे बनारस के, उनके साथ इनका रिलेशनशिप अच्छा नहीं था और इसी की वजह से एंड में, अ, हेस्टिंग्स की इम्पीचमेंट भी हुई थी इंग्लैंड में। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के फाउंडर थे। अगेन वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। ये सारे जितने अब हम गवर्नर जनरल्स और ये देखने वाले हैं ना, एक तरीके से आपका काफ़ी अच्छा रिवीजन इसके अंदर होगा। अभी मैं आपको पहले गवर्नर जनरल्स करा दूँगा, उसके बाद फिर मैं कांग्रेस के सेशंस भी कराऊँगा आपको, उसके बाद मैं आपको इंपॉर्टेंट बुक्स वगैरह भी कराऊँगा, ठीक है। तो ये सब करने अभी एजेंडा के अंदर है, ठीक है। तो ये बहुत, अ, अच्छा रिवीजन आपका कराने में आपको हेल्प करेंगे। लॉर्ड कॉर्नवालिस 1786 टू 1793 थर्ड मैसूर वॉर इनके साथ लड़ा गया और ट्रीटी ऑफ श्रीरंगपट्टनम साइन की गई थी टीपू सुल्तान के साथ। कॉर्नवालिस कोड जिसके अंदर जुडिशियल रिफॉर्म्स, रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन और सिविल ज्यूरिसडिक्शन से रिलेटेड रिफॉर्म्स आए थे। परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम ये लेकर के आए थे लैंड रेवेन्यू के लिए बंगाल में, और एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी के लिए यूरोपनाइजेशन और सिविल सर्विसेज का introduction. That is why he is known as the father of civil services in India, Lord Cornwallis. Lord Wellesley 1798 to 1805 subsidiary alliance ये लेकर के आए और पहली बार अलायंस साइन की थी हैदराबाद के निज़ाम ने। ये देखो, ये अपने आप में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि, अ, अलायंस किसके साथ साइन की गई थी या पहला सब्सिडरी अलायंस साइन करने वाला कौन था। Just give me a second guys. Next fourth Mysore war and end of Tipu Sultan 1799 Lord Wellesley के टाइम पर। सेकंड मराठा वॉर भी इनके टाइम पर हुआ। उसके बाद तंजौर, सूरत और कर्नाटक की, कर्नाटक की एडमिनिस्ट्रेशन अपने अंडर इन्होंने ले ली। ये थोड़ा सा क्रोनोलॉजी भी इसकी याद रखिएगा, 1799, 1800, 1801। ट्रीटी ऑफ बासेन जो मराठास के साथ साइन हुई थी बाजीराव टू और ब्रिटिश के बीच में।
जॉर्ज बार्लो के टाइम पर जो एक चीज़ आपने याद रखनी है that was Vellore mutiny. Lord Minto के टाइम पर अमृतसर ट्रीटी हुई थी विद रंजीत सिंह, बस इतना याद रखना। लॉर्ड हेस्टिंग्स के टाइम पर एंग्लो नेपाल वॉर और इसके एंड में ट्रीटी ऑफ सगौली साइन की गई। थर्ड मराठा वॉर और इस वॉर के साथ जो मराठा कॉन्फेडरेसी थी उसका डिसोल्यूशन हो गया। साथ ही साथ बॉम्बे प्रेसिडेंसी क्रिएट हुई 1818 में। पिंडारीज के साथ लफड़ा था लॉर्ड हेस्टिंग्स का, जो वीर मूवी में पिंडारी दिखाए हैं। Treaty with Scindias and establishment of Ryotwari system by Thomas Munro. Okay, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, डायरेक्टली पूछ सकता है रियोतवारी सिस्टम के बारे में। एमरेस्ट के टाइम पर तो फर्स्ट बर्मीज वॉर और कैप्चर ऑफ भरतपुर था। Capture of Bharatpur is not that important, but first Burmese war याद रखिएगा। लॉर्ड विलियम बेंटिक इंपॉर्टेंट है, सती का एबॉलिशन हुआ और कुछ और जो क्रूएल राइट्स थे उनको एबॉलिश किया गया, जो one of the reason consider किया जाता है रिवोल्ट ऑफ 1857 का। ठगी को सप्रेस किया, चार्टर एक्ट ऑफ 1833 आया जिससे ये गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बन गए, first governor general of India. उसके बाद 1835 रेजोल्यूशन जिसके अंदर एजुकेशनल रिफॉर्म्स आए और इंग्लिश को एज ऑफिशियल लैंग्वेज इंट्रोड्यूस किया गया। बेंटिक के टाइम पर मैसूर का एनेक्सेशन, कुर्ग का एनेक्सेशन और सेंट्रल कैचर का एनेक्सेशन जो है वो किया गया। परपेचुअल फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन हुई रंजीत सिंह के साथ, ओके, और उसी के साथ जो प्रोविंशियल कोर्ट्स ऑफ अपील थे या जो सर्किट सेटअप किए थे कॉर्नवालिस ने, बेसिकली एडमिनिस्ट्रेशन और जुडिशियरी जुडिशरी से रिलेटेड उनको एबॉलिश कर दिया। लॉर्ड ऑकलैंड के टाइम पर पहला अफगान वॉर, ये याद रखेंगे। एलन ब्रॉ के टाइम पर सिंध का एनेक्सेशन, हार्डिंग के टाइम पर पहला एंग्लो सिख वॉर हुआ और इसके एंड में लाहौर ट्रीटी साइन हुई। साथ ही साथ ये भी कुछ सोशल रिफॉर्म्स लेकर के आए जिसमें फीमेल इन्फेंटिसाइड एबॉलिशन और ह्यूमन सेक्रीफाइसेस को इन्होंने खत्म किया, again becoming the reason for the revolt of 1857। Lord Dalhousie के टाइम पर अगर हम देखें तो आपका सेकंड एंग्लो सिख वॉर हुआ और पंजाब को इसमें एनेक्स कर लिया गया फाइनली। लोअर बर्मा का एनेक्सेशन, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स ये लेकर के आए, ये मैं आपको टाइम एंड अगेन अपने हिस्ट्री लेक्चर्स में एक्सप्लेन कर चुका हूँ। इसके अंदर एनेक्सेशन का ये जो आपका पूरा क्रोनोलॉजी है ना, ये याद रखना है। सबसे पहले सतारा को किया 1848 में, जैतपुर एंड संबलपुर 1849, उदयपुर 1852, झांसी 1853, नागपुर 1854 and Awadh 1856. Awadh was not annexed under doctrine of uh, lapse, Awadh was annexed under misrule. तो ये मिसरूल का था, ये डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स नहीं था। ओके, सो ये क्रोनोलॉजी थोड़ी सी याद रखिएगा। वुड्स एजुकेशनल डिस्पैच आया जिसके अंदर एंग्लो वर्नाकुलर स्कूल्स और गवर्नमेंट कॉलेजेस को ओपन किया गया। रेलवे माइनेट ऑफ 1853, पहली रेलवे लाइन बॉम्बे और थाने को कनेक्ट करते हुए ऑपरेशनल हो गई 1853 में। Telegraph again first line which connected Calcutta with Bombay, Madras and Peshawar. Okay, तो ये पोस्ट ऑफिस एक्ट 1854 के अंदर एक्टिव हुआ। गेंजिस कनाल को ओपन डिक्लेयर किया गया and public work department establish किया गया। विडो रीमैरिज एक्ट भी इनके टाइम पर आया। ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो याद रखने हैं, पेपर के अंदर वो डायरेक्टली पूछ लेगा।
कैनिंग के टाइम पर फाइनली आपकी तीन यूनिवर्सिटीज इस्टेब्लिश की गई, कैलकाटा, मद्रास और बॉम्बे में, और रिवोल्ट ऑफ 1857 हुआ। After revolt government of India act 1858 आया और उसके बाद कैनिंग को हम एज अ वॉइसरॉय पढ़ेंगे इन द नेक्स्ट लेक्चर। अब कुछ इंपॉर्टेंट स्कीम्स देख लेते हैं। ग्रामीण उद्यमी प्रोजेक्ट, तो सेकंड फेज ग्रामीण उद्यमी प्रोजेक्ट का लॉन्च हुआ रांची में और बेसिकली स्किल डेवलपमेंट को एनकरेज करता है ट्राइबल यूथ के अंदर। ओके, स्किल इंडिया मिशन को बूस्ट देने के लिए फंड इसको करता है आपका नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन। ठीक है जी। उसके बाद इंप्लीमेंटेशन इसकी सिक्स स्टेट्स के अंदर होगी, Maharashtra, Rajasthan, Chhattisgarh, MP, Jharkhand and Gujarat. And सांसदीय परिसंकुल योजना के अंदर इसको इंप्लीमेंट किया जाएगा। Okay guys, I will be ending this particular lecture over here only. Okay, जो नेक्स्ट, uh, जो पार्ट रह गया है ना वो मैं नेक्स्ट क्विक रिवीजन लेक्चर के अंदर इंक्लूड करता हूँ। Okay, see you in the next class.